उत्तर प्रदेश की सत्ता में बीजेपी के आने के बाद से ही योगी आदेतेनास सरकार सूबे के धार्मे के स्लो को लेकर खासा महरवान रही है ऐसे में योगी सरकार ने अपने इस कारेकाल का आखरी बजट पेश किया तो इसमें भी उसकी जलक साफ दिखी यूपी फाइनेंस मिनिस्टर सूरेश खना ने 5,50,270 करोड का एतियासिक बजट पेश किया पिछले बर्ष के मुकाबले ये बजट 37,410 करोड रुपे जादा है चुनाभी साल होने की बज़ा से योगी सरकार ने अपने इस बजट में नौजवानों से लेकर किसानों और महिलाओं को सौगात देने के साथ साथ अपने मूल एजंडे का खासा ख्याल रखा है योगी सरकार ने अउध्या के साथ साथ कैई धार्मे के स्थलों को सजाने और सवारने के लिए खजाना खोल दिया है नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है अंकिस सिंग और आप देख रहे हैं यूपी तक हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं अउध्या को मिले इस बार और पिछले बार यानी 2020 और 2021 के बजट के बारे में इस बजट यानी 2021 के बजट में योगी सरकार ने राम नगरी अउध्या विकास के लिए 140 करोड रुपे दिये हैं अउध्या में परिटन्स विदाओं के विकास के लिए 100 करोड रुपे की विवस्ता की गई है बजट में इसके साथ ही अउध्या एरपोर्ट का नाम भी मरियादा प्रशोतम राम के नाम पर किये जाने की घुश्ला की गई है जिसके बाद सदन में जैश्री राम के नारे लगने लगे अउध्या एरपोर्ट के लिए 101 करोड रुपे की राश्री तै की गई है श्री राम जनम भूमी मंदिर अयुद्या धाम तक बनने वाले मार्क के लिए 300 करोड रुपे के राश्री तै की गई है वहीं अगर बात करे 2020 के राम नगरी अयुद्या के बजट की तो पिछले बजट में अयुद्या में परिटन लिहाच से हाई लेवल सुविदाओं के विकास के लिए 85 करोड रुपे दिये गए थे साथी अयुद्या एरपोर्ट के लिए 500 करोड रुपे दिये गए थे जबकि तुलसी समारक भवन के लिए 10 करोड की विवस्ता की गई थी यानि पिछले बजट में अयुद्या के लिए करीब 600 करोड की विवस्ता की गई थी अयुद्या के साथ साथ योगी सरकार ने पीम नरिंदर मोदी के संसद्य शेत्र वारण असी को भी सजाने और सवारने के लिए 100 करोड रुपे की विवस्ता की है और वहीं परिटन इसलो के विकास योजना के लिए 200 करोड रुपे की विवस्ता प्रस्तावित की गई है काशी के साथ चितर कूट में परिटन विकास की कई योजनाओं के लिए 20 करोड रुपे की विवस्ता प्रस्तावित की गई है वहीं हम आपसे अब जानना चाहते हैं कि योगी सरकार के आप इस बजट को 10 में से कितने नमबर देना चाहेंगे और हाँ हमारी वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताएं वीडियो को लाइक करना चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले शुक्रिया